आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। साथियों, आज आक की बात करेंगे। आक हाईली medicinal प्लांट है और asclepiadaceae फैमिली का है। Calotropis_gigantea के नाम से साइंटिफिकली आइडेंटिफाई किया जाता है। मित्रों, इसके पत्र, इसके सुंदर फूल आप देख पा रहे होंगे। इसके सुंदर फूल, इसकी जड़, जड़ की छाल और इससे निकलने वाला दूध जिसको लेटेक्स कहते हैं, सभी औषधीय उपयोगों में आते हैं। साथियों, आज बात करेंगे कि किस प्रकार से हम इसको औषधीय गुणों के लिए उपयोग में ला सकते हैं। सभी प्रकार के वात के रोगों का निराकरण करने वाला ये प्लांट होता है। वात के कारण या किसी भी कारण से उदरशूल हो रहा है, यानी कि पेट में दर्द हो रहा है, चाहे वो खिंचाव के कारण हो, वॉर्म्स के कारण हो या वात की किसी समस्या के कारण हो, वो सबको दूर करने वाले प्लांट है। उदरशूल की समस्या को दूर करने के लिए साथियों क्या कर सकते हैं, इसके फूल आप इकट्ठा कर लीजिए। इसके फूल को और इससे निकलने वाली जड़ की छाल को सुखाकर महीन पाउडर बना लीजिए और इसके पत्र के रस को निकालकर उससे गोलियाँ बना लीजिए। चने के दाने जितनी गोलियाँ बना लीजिए। दो गोली सुबह, दो गोली शाम आप खाएंगे तो किसी भी प्रकार का उदरशूल दूर हो जाएगा। साथ ही साथ पेट की सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी और यूरिनोजेनाइटल डिसऑर्डर्स जितने भी हैं वो भी ठीक हो जाएंगे। और इस प्रकार से अगर आप सेवन करेंगे तो जलोदर की समस्या भी दूर हो जाती है। जलोदर की समस्या लीवर से जुड़ी हुई समस्या है। हैवी एंटीबायोटिक्स के कारण या Diabetes के कारण हमारा लीवर जब पूरी तरह से डैमेज हो जाता है तो पेट में पानी भरने लग जाता है, जिसको हम जलोदर कहते हैं। बहुत ही कष्टदायी समस्या होती है। उसके निराकरण के लिए इसी प्रकार से आप सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा एक योग और भी है जलोदर की समस्या को दूर करने के लिए। इसके पत्र का करीब एक लीटर सुरस आप बना लीजिए। उस सुरस को आप पकाइए और पकाने के बाद उसमें 20 ग्राम हल्दी भी डाल दीजिए। जब वो गाढ़ा हो जाए उसको आप गोली के रूप में बना सकते हैं। चने के दाने जितनी गोली बना लीजिए। दो दो गोली आप जब सुबह और शाम लेते हैं तो जलोदर की समस्या इस योग से भी ठीक हो जाती है। वंडरफुल ये प्लांट है। कई बार साथियों वात रोग के कारण बैक एक होता है, कमर का दर्द या पसलियों में दर्द होता है, तो उसको दूर करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, लेटेक्स को ले लीजिए और उसमें काला तिल का पेस्ट बना लीजिए। काला तिल को डालकर इसके दूध में आप पेस्ट बना लीजिए और उस पेस्ट को अप्लाई कीजिए। आप देखेंगे थोड़ी ही देर में होने वाला रिब्स केज का दर्द आसानी से ठीक हो जाता है। कहीं जॉइंट पेन हो वहाँ भी इसको आप लगा सकते हैं, कमर का दर्द हो वहाँ भी इसको हम अप्लाई कर सकते हैं। साथियों, सरसों के तेल को अगर सिद्ध कर लिया जाए इसके पत्र को डालकर, आप 500 मिलीलीटर करीब सरसों का तेल ले लीजिए, 200 ग्राम इसके पत्र ले लीजिए और 20 ग्राम इसकी जड़ ले लीजिए और 10 ग्राम हल्दी लेकर धीमी धीमी आंच पे पकाइए तो आपका मालिश तेल तैयार हो जाता है। उस मालिश तेल को आप सभी प्रकार की स्किन की प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Eczema, psoriasis, inflammation, joint pain, सभी प्रकार के कार्टिलेज से जुड़े हुए, मस्कुलर सिस्टम से जुड़े हुए, नर्वस सिस्टम से जुड़े हुए पेन, इन सबको ठीक करने का कार्य करता है। दूषित वर्ण हो गए हों, घाव हो गए हों, घाव में कीड़े पड़ गए हों, अगर ऐसी भी अगर समस्या है तो इसके लेटेक्स को, इसके जूस को उस घाव में भर देना चाहिए, घाव आसानी से ठीक हो जाता है। और अगर कहीं पिंपल्स, फोड़ा, फुंसी हो गए हों तो इसके पत्र का पुलटिस बांध देना चाहिए, फोड़ा फुंसी आसानी से बैठ जाता है और अगर पस होता है तो वो निकल जाता है। बहुत अच्छा कार्य करते हुए सहजता से ठीक कर देता है। पैर में अगर कांटा लगा है तो इसके पत्र को बांध देना चाहिए, अगली सुबह आप देखेंगे कि कांटा भी आसानी से निकल जाता है। मित्रों, अगर आपको डाइट के रूप में हमारे बड़े, हमारे बुज़ुर्ग, हमारे को समय-समय पे उनसे मार्गदर्शन मिलता रहता है, तो उन्होंने हमें बताया कि वात के रोगों के निराकरण के लिए कैसे हम इसके पत्र का इस्तेमाल करते हैं। मध्य प्रदेश में, झारखंड में, बिहार में, राजस्थान में इसके पत्र का उपयोग किया जाता है बाटी बनाने के लिए। जब बाटी को बाटी को हम इसके पत्र से चारों तरफ से ढक देते हैं और कंडे की आंच पे धीमा धीमा जब पकाते हैं तो आप देखते हैं कि इसका जो एसेंशियल ऑयल और इसके एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट्स उस बाटी के अंदर चले जाते हैं और उस बाटी का जब घी मिलाकर और गुड़ मिलाकर जब सेवन किया जाता है तो सभी प्रकार के वात रोगों को ठीक करता है, डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स को ठीक करता है, भूख को बढ़ाने वाला होता है, लीवर को डिटॉक्सीफाई करना होता है। तो आप देखिए कि हम अपने साधारण भोजन को भी किस प्रकार से nutraceutical और पोषण देने वाला बना लेते हैं, जो शरीर के रोगों को भी ठीक करता है और हमारे स्वास्थ्य को, हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाने का भी कार्य करता है। आपका जो बाटी है वो अब साधारण बाटी नहीं, nutraceutical बाटी बन गई है, जो आपके रोगों को भी दूर करेगी और आपके मिनरल्स की कमी को भी पूरा करेगी, शरीर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालने का भी कार्य करती है। वंडरफुल बाटी की फॉर्मुलेशन इसके पत्र से हम तैयार करते हैं। साथियों, जगह-जगह देखने में ये प्लांट आपको मिल जाएगा, लेकिन इसके गुण इतने हैं कि इस छोटे से लेक्चर में समाप्त करना छोटे से इस वीडियो में समाप्त करना बहुत मुश्किल होगा। सभी प्रकार के रोगों के लिए इसको उपयोग कर सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, फ़ोन से संवाद कर सकते हैं। हाईली medicinal प्लांट है और जिन बीमारियों में इसका उपयोग किया जाता है, मैं समझता हूँ उन बीमारियों के दूर करने के लिए मॉडर्न मेडिसिन में भी कोई इफ़ेक्टिव ज़्यादा अभी भी कोई treatment नहीं है। तो safer, better, effective treatment herbal remedies में है, तो आप उसको उपयोग में ला सकते हैं। बीज के माध्यम से, कटिंग के माध्यम से, रूट के माध्यम से इसका propagation किया जाता है। जानकारी को ज़रूर शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कल सुबह साढ़े छः बजे फिर मिलेंगे एक नई प्लांट के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।